वैक्सिनेशन में टॉप पर पहुचा है हिमाचल प्रदेश तो वैक्सिनेशन को लेकर के इस वक्त की बड़ी खबर हिमाचल प्रदेश नमबर वन पर पहुचा 18 साल से उपर के 16.1 फिजदी आबादी को वैक्सिनेशन उपलब्द हो पाया है वैक्सिनेट किया गया हिमाचल को दस्वाँ और यूपी को ग्यारवा स्थान मिला है वैक्सिनेशन अभियान को लेकर करके हिमाचाल में 22.1 फिरिजदी आबादी को पहली डोज वैक्सीन उपलब्द कराई जा चुकी है 62.1 फिजदी लोगों पहली डोज ले चुके हैं और 18 साल से उपर के 16.1 फिजदी आबादी को दोनों डोज लगाई जा चुकी है तो हिमाचल प्रदेश से इस वक्त की बड़ी खबर हिमाचल प्रदेश को नमबर वन पर रखा गया है वक्सिनेशन की डोज देने के मामले में वक्सिनेशन अभियान के तहत नमबर वन पर हिमाचल रहा जबकि दूसरे इस्तान पर दिल्ली, दसवें इस्तान पर बिहार और ग्यारवें इस्तान पर उत्तरप्रदेश रहा है हिमाचल में 22.1 एक फिजदी आबादी को पहली डोज लगाई जा चुकी है वैक्सिन और इसके साथ ही आपको बता दें कि कुरोना वैक्सिनेशन में टॉप पर हिमाचल प्रदेश पहुंचा है 18 साल से उपर के 16.1 एक फिजदी आबादी को दोनों डोज लगाई जा चुकी है हिमाचल प्रदेश में वैक्सिन तो मैं वैक्सिनेशन को ले करके इस वक्त की बड़ी ख़बर हिमचार प्रदेश से है जहां पर हिमचार प्रदेश को पहला इस्थान मिला है वैक्सिनेशन अभियान को ले करके तो वहीं दिल्ली को दूसरा इस्थान, बिहार को दस्वा इस्थान और जबकि उतरप्रदेश को ग्यारव्या इस्थान मिला है साल के 365 दिन 24 गंते और 7 दिन हर हालात, वाक्यात की, हर खबर की, हर दस्तक को देखने के लिए एन्वी न्यूज के यूट्यूब चैनल को करें सब्सक्राइब और फेस्बुक पेज को करें फॉलोग उठाइए रेमोर और जुड़िये एन्वी न्यूज के साथ टाटास्काय चैनल नंबर 1927 और एर्टेल चैनल नंबर 356 पर अब एन्वी न्यूज, जियोटी, मोबी अप, एर्टेल एक्स्ट्रीम, ओटी इंस्टाग्राम, ट्विटर, भूगल प्ले और एप स्टोर पर भी अवेलेबल है एन्वी न्यूज, आपके भूलंद आवाज, आपकी बाद